Hey everyone, myself Ekta and welcome और welcome back to my channel beauty by Ekta. So आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ Karwachauth मेकअप लुक। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे मैंने प्राइमर के लिए यूज़ किया है लैक्मे का absolute blur perfect primer. So उसको अच्छे से मैं पहले अप्लाई करूँगी और प्लीज़ गाइस बैकग्राउंड में थोड़ा बहुत नॉइज़ आएगा तो प्लीज़ उसे इग्नोर करना क्योंकि घर में गेस्ट आए हुए है तो उसकी वजह से वो थोड़ा बहुत रहेगा। सो, या यहाँ पे प्राइमर अप्लाई करने के बाद मैं कंसीलर के लिए आई बेस के लिए यूज़ करूँगी स्विस ब्यूटी का कंसीलर जो मेरा फेवरेट है और अच्छे से उसे लगा के ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। सो गाइज़ अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे आगे आने वाले मेरे सभी वीडियो आप आसानी से देख सके। सो, या यहाँ पे उसने उससे मैंने सेट किया है मेबलिन के लूज़ पाउडर से और देन यहाँ पे आई मेकअप के लिए मैंने शुगर की पैलेट यूज़ की है और इसमें से जो ब्राउन शेड है उसे लेके मैं अप्लाई करूँगी क्रीज़ में। और देन इसमें जो एक शेड है कॉपर सा उसे लेके मैं लीड में अप्लाई करूँगी और देन अच्छे अच्छे से उसे मर्ज कर दूँगी। सो आप लोग देख सकते हो ये कंप्लीट हो चुका है। मैंने उतना बहुत कुछ नहीं किया है, ये सिंपल ही है। देन मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी की काजल और आईब्रो जो टू इन वन है उसे यूज़ किया है और उसमें से आईलाइनर को लेके अच्छे से मैं एक विंग लाइनर ड्रॉ करूँगी। सो गाइज़ इंस्टाग्राम पे अभी गिव अवे लाइव है, अगर आप लोगों ने अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया है तो प्लीज़ वहाँ पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरा हैंडल आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा, सो आप वहाँ जाके फॉलो कर सकते हैं और वो पोस्ट को देख के जो भी रूल्स है वो फॉलो करके पार्टिसिपेट कर सकते हैं गिव अवे में। सो, या यहाँ पे आईलाइनर के बाद मैं ऑफ कैमरा दोनों मेरी आईज़ कंप्लीट कर दूँगी। और अब बारी है आईब्रोज़ की, तो आईब्रोज़ के लिए मैं इसमें से जो ब्लैक शेड है उसे लेके अच्छे से लगा ले रही हूँ। ब्लैक है तो मैं थोड़ा थोड़ा ही लूँगी क्योंकि बहुत बहुत फिर ब्लैक लगती है आईब्रो। तो अच्छे से उसे लगाने के बाद मैं स्पूली की हेल्प से उसे ब्लेंड कर लूँगी और सेट कर लूँगी अपने हेयर्स को, जिससे कुछ भी उतना ज़्यादा ना दिखे वरना आईब्रो अच्छी नहीं लगती है। सो यहाँ पे मैं अच्छे से स्पूली की हेल्प से सेट कर रही हूँ, आप लोग देख सकते हो। और अगर थोड़ा बहुत लगे तो ज़्यादा वहाँ पे थोड़ा हाथ से भी मैं सेट कर लूँगी। देन यहाँ पे डार्क सर्कल को और जो डार्क स्पॉट या सभी डार्क एरिया है उसे हाइड करने के लिए मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का डार्क कंसीलर यूज़ कर रही हूँ और उसे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। और देन अप्लाई करने के बाद ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसे ब्लेंड भी कर लूँगी, आप लोग देख सकते हो। सो, यहाँ पे अच्छे से मैं उसे ब्लेंड कर ले रही हूँ। सो, ब्लेंडिंग मैं सभी वीडियोस में बताती ही हूँ कि बहुत इम्पोर्टेंट है। सो, देन इसे सेट करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी अगेन मेबलिन का लूज़ पाउडर और अच्छे से जो ये बेस लगाया है मैंने कंसीलर का उसे सेट कर लूँगी, जिससे इससे ऊपर जो भी मैं लगाऊँ वो अच्छे से स्टे करे। सो मैं ये मोस्टली अभी वीडियोस में करती हूँ, जिससे मेरा मेकअप भी बहुत ही फ्लॉलेस लगता है। इसके बाद मैंने यहाँ पे फाउंडेशन के लिए यूज़ किया है लोरियल इन्फालेबल का फाउंडेशन और अच्छे से मैं उसे डॉट डॉट करके अप्लाई कर दूँगी और देन ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। सो, अच्छे से यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मैं डॉट डॉट करके अप्लाई कर रही हूँ। सो, ये फाउंडेशन है वो बहुत ही अच्छा है, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। मैं कहीं पे भी वेडिंग में या कहीं भी जाती हूँ तो मैं इसे ही अप्लाई करती हूँ, ये मेरा फेवरेट है। सो, यहाँ पे अच्छे से मैं उसे अप्लाई कर लूँगी। देन कंसीलर के लिए जो हाईलाइटिंग कंसीलर है उसके लिए मैं स्विस ब्यूटी का कंसीलर यूज़ करूँगी और या यहाँ पे मैं किसी से बात कर रही हूँ। सो अच्छे से उसे अप्लाई करूँगी मेरे मेरे हाईलाइटेड एरियाज़ पे और देन उसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से। सो, यहाँ पे ये हो चुका है और यहाँ पे मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ। सो, यहाँ पे कंसीलर को सेट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का लूज़ पाउडर जो मैंने आई बेस को सेट करने के लिए यूज़ किया था। अब हम इसे थोड़ी देर रहने देंगे। सो, पहले हम यहाँ पे जो शुगर की पैलेट है उसमें से ब्राउन शेड यूज़ किया था उसे लेकर लोअर लेस लाइन पे स्मच करेंगे। सो, इसे स्मच करने के बाद हम काजल अप्लाई करेंगे। तो काजल के लिए मैं यहाँ पे मेबलिन की कलरसल काजल यूज़ कर रही हूँ और उसे लोअर वाटर लाइन और अपर वाटर लाइन पे अच्छे से अप्लाई कर दूँगी। सो काजल से लुक बहुत ही अच्छा आता है, आप लोगों को पता ही होगा। सो, अच्छे से काजल अप्लाई कर लूँगी। सो, या यहाँ पे ये हो चुका है। सो, अब जो यहाँ पे हमने लूज़ पाउडर लगाया हुआ है एक बड़े पाउडर ब्रश की हेल्प से अच्छे से उसे डस्ट आउट कर लेंगे। सो, अब इस बेस को सेट करने के लिए मैं यहाँ पे सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ, ये भी मेबलिन का ही है। सो, मेबलिन में एक दो प्रोडक्ट मेरे पास कम है, सो वो जैसे ही मुझे मिलेंगे मैं वन ब्रांड मेकअप ट्यूटोरियल भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सो, अच्छे से यहाँ पे मैं बेस को सेट कर ले रही हूँ। सो, यहाँ पे अब बारी है ब्रॉन्ज़र की। तो ब्रॉन्ज़र के लिए मैं यहाँ पे शुगर का ब्रॉन्ज़र यूज़ कर रही हूँ और एक ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्रॉन्ज़र अप्लाई कर लूँगी पूरे फेस पे और मैं अपने नोज़ को भी अच्छे से कॉन्टोर कर लूँगी उसी की हेल्प से।
सो, इसके बाद बारी है ब्लश की। तो ब्लश के लिए मैं यहाँ पे मेबलिन फिटमी का न्यूड पीच ब्लश यूज़ कर रही हूँ एक और एक ब्रश की हेल्प से अच्छे से उसे अप्लाई कर दूँगी। सो, ये पीच ब्लश जो है मुझे ज़्यादातर अच्छे लगते हैं, पीच कोरल, सो मैं वही ज़्यादा प्रीफर करती हूँ। पिंक भी कभी कभी लगाती हूँ बट पिंक मैं कम लगाती हूँ। देन बारी है यहाँ पे हाइलाइटर की। तो हाइलाइटर के लिए मैं यहाँ पे मेबलिन का master chrome highlighter in the shade molten gold use कर रही हूँ और वही ब्रश की हेल्प से अच्छे से उसे भी अप्लाई कर दूँगी। सो ऐसा नहीं है कि हमें अलग अलग ब्रश ही चाहिए, ब्रश ही चाहिए, कभी कभी एक ब्रश से भी काम हो सकता है। सो या देन मैं अपनी ब्राउ बोन को भी इसी की हेल्प से हाईलाइट करूँगी और इनर कॉर्नर्स में भी यही अप्लाई करूँगी। सो अब लास्ट में बारी है लिपस्टिक की। तो लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पे मैक की मिनी लिपस्टिक मेरे पास है, शेड और सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सो उसे मैं अप्लाई करूँगी। सो उसे अप्लाई करने के बाद मैं ऑफ कैमरा अपना फाइनल लुक कर दूँगी। सो गाइज़ ये है मेरा फाइनल लुक। आई होप आप लोगों को ये लुक अच्छा लगा होगा। यहाँ पे मैंने बन बनाया हुआ है और इयरिंग्स और टीका वियर किए हैं, ये है फ्रॉम मीशो। सो अगर आपको ये लुक अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। Thank you for watching and love you all, bye bye, see you soon.